जल सनरक्षन और प्रबंधन जल सनरक्षन के लिए हर नागरिक, समाज और साशन को साथ मिलकर कदम उठाने की आवश्यक्ता है इनमें मुख्य रूप से जल स्त्रोतों में घरेलू और ओद्योगिक अपसिस्ट न डालना पे जल स्त्रोतों के निकट सनान न करना वा कपड़े न धोना जहरीले रासानिक पदार्थों युक्त मूर्तियों को विसरजितना करना और जल में उत्पन खर पतवारों को हटाना शामिल है जल का पुनरवित्रण करना अर्थात अधिक वर्षा वाले छेत्रों से जल को नहर के द्वारा कम वर्षा वाले छेत्रों में पहुचा कर शेत्रे विशमता को कम किया जा सकता है परंपरागत जल सनरक्षन विधी प्राचीन काल से ही जल की कमी की समस्याओं से बचने के लिए राज और सार्वजनिक सहयोग से जीले, तलाब, कुए, बावडिया, आधी का निर्मान किया गया है समय समय पर विभिन जीलों का निर्मान करवाना, उनकी मरम्मत करवाना, नदी के मार्गों को मोड कर तथा जीलों को आपस में जोड कर जल संरक्षन करना इसके उदाहरण है टांका थार इलाके की परंपरागत वर्षा जल संग्रहन विधी है, यह एक भूमिगत छोटा कुआ है, जहां मकानों के छत और अनिपक्के जल ग्रहन शेत्रों से बहा कर जल को पक्के टांके में लाया जाता है यह लगवक 6 मीटर गहरा और 2 से 3 मीटर चोड़ा होता है, टांका की बाहरी दिवार जहां से जल आता है, वहार फिल्टर यह छन्नी लगाई जाती है, ताकि जल गंदा ना हो बाड मेर, जैसल मेर और बिकानेर जैसे मरुस्थल के शेहरों में टांकों की बहुत आयत है आधुनिक जल सनरक्षन विधी प्रतिवर्ष 22 मार्च को जल सनरक्षन दिवस के रूप में मनाया जाता है आधुनिक समाज में बढ़ते जल संकट को देखते हुए, जल सनरक्षन के लिए अनेक विधियां अपनाई जा रही है जैसे बांध एवं नहर बनाना, बून बून एवं फवारा सिंचाई प्रणाली, ड्रिप एन स्प्रिंकल इरिगेशन, दूशित जल को साफ कर पुना उप्योग, जन जागरुकता फैलाना, आधि रूफ टॉप जल संग्रहन विधी, इनमें सबसे नवीन वा कम वर्षा वाले शित्रों के लिए अधिक उप्योगी विधी है इस विधी में वर्षा के जल को भवन की छट से एक पाइब द्वारा नीचे बनी पानी की टंकी हौज में एकत्रित कर लिया जाता है बाद में अवशक्ता नुसार उस पानी का उप्योग किया जाता है यहां का एक लोग गीत है मौमाख्या, मधुमख्या, फूला स्यू रस रो एक एक कंड चुग्रा शहद रो धेर लगा सके है तो के में मारस बादल रह बरस्ते रस ने नी सहे सका अर्थात, मधुमख्या, फूलों से रस का एक एक कंड एकत्र कर शहद का धेर लगा सकती है तो क्या हम इंसान बादलों से बरस्ते रस को भी नहीं सहेच सकते